बस्पा सुप्रीमो मायावती का कॉंग्रीस पर तीखा हमला आरक्षन का श्रया बाबा साहिब को ना कि नहरू और गांधी को बस्पा प्रमुक मायावती ने कॉंग्रीस और उसके अध्यक्ष मलिका अरजुन खरगी पर तीखा हमला बोला है उन्होंने कॉंग्रेस के उस दावी को सिरी से खारिज़ कर दिया जिसमें खर्गे ने अनुसोचित जाती और अनुसोचित जञ जाती यानि S.E.S.T. को मिले आरक्षिन का श्रिया पंडित नहरू और महतमा गांधी को दिया था मायावती ने इसे कॉंग्रेस का जूटा करार दिया और कहा कि S.E.S.T. को आरक्षिन का पुरस्ट्रिय के इवल बावा साहिब भीमरा अम्मेड करको जाता है ना कि नहरूप और गांदेजी को मायावती ने अपने ट्वीट में कॉंग्रेस के अद्धक्ष पर आरूप लगाते हुए कहा कि कॉंग्रेस ने हमेशा से बावा साहिब की खिलाफ चड़ियंतर रचा है उन्होंने बदाए कि कॉंग्रेस ने ना केवल वावा साहिब को सम्मिधान सभा में जाने से रोका बलकि उन्हें कानून मंत्री पद से सीफा देने के लिए भी मजबूर किया बसपा सुप्रीमों ने यह भी आरूप लगाए कि कॉंग्रेस सेस्टी उपवर्गी करण यानि सब क्लासिफिकेशन के पक्ष में है और क्रीमी लेयर को लेकर गोल मोल बाते कर रही है मायवती ने सपश्ट किया कि वर्थमान सरकार सेस्टी आरक्षन को खत्म करने की साजिस कर रही है उन्होंने कहा कि अनूसूचित जाती और जन जाती के 40 करोड लोग सरकार के रुख से ठगा हुआ महसूस कर रही है मायवती ने आरूप लगाया कि प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी लोगों को भ्रमित कर रही है और सरकार क्रीमी लेयर और कोटी के अंदर कोटी के बहाने हमारा आरक्षन समाप्त करना चाती है मायवती ने केंद्र सरकार पर यह भी हारूप लगा है कि उन्होंने कई बार आरक्षन को खत्म करने की कोशिश की है सुपरीम कोड़ की फैसली के बाद राजसरकारें अपने हिसाब से आरक्षन देने का अधिकार रखती है जिसे दलितों का आरक्षन खत्म हो सकता है उन्होंने अपने समाज के सभी सांसदों और विधायकों से इस स्तिथी से निपठने के लिए एक जुठ होने का आउवाहन किया